हाय तो कैसे आप अपने फ़ोटो वीडियो वगैरह वगैरह को HD quality में शेयर कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आजकल जितने भी स्मार्टफोन आते हैं सब में 20, 42, 40, 48, 100 मेगापिक्सल या फिर उससे भी ज़्यादा मेगापिक्सल वाले कैमरे होते हैं। लेकिन उसका फ़ायदा ही क्या है कि जब भी आप अपना फ़ोटो और वीडियो वगैरह शेयर करते हैं किसी को तो उसकी क्वालिटी जो है वो कम हो जाती है। ऐसे में मैं आपको दो ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से अगर आप अपने फ़ोटो और वीडियो वगैरह को शेयर करते हैं तो पूरी की पूरी HD quality या फिर 4K या फुल HD quality में आपकी जो फोटो और वीडियो है वो शेयर होने वाली है। तो, तो उम्मीद करते हैं कि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रिक नंबर वन के बारे में।
सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन में गूगल फ़ोटो में जाना होगा। तो दोस्तों गूगल फ़ोटोज़ में आने के बाद आपको जिन भी फ़ोटोज़ को शेयर करना है, HD quality में शेयर करना है, उसको आपको सेलेक्ट करना होगा। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे अपनी सारी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बैकअप का। सिंपली इस पर क्लिक करके आपको बैकअप बना लेना होगा। अब दोस्तों बैकअप बनने के बाद आपको क्या करना होगा, जैसे मान लो मैंने कुछ फ़ोटोज़ का ऑलरेडी बैकअप बना रखा है, तो दोस्तों यहाँ पे इन फ़ोटोज़ का मैंने बैकअप बना रखा है। तो अब उसको करना क्या होगा, आपको सिंपली उन फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना होगा जिनको आपने शेयर करना है और जिनका बैकअप आपने बना रखा है उन फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्रिएट लिंक करना होगा, है ना। और यहाँ पे जैसे ही आप क्रिएट लिंक करेंगे तो ये जो लिंक है वो क्रिएट हो चुकी है और कॉपी भी हो चुकी है। अब आप चाहो जैसे भी जिस भी प्लेटफॉर्म पे शेयर करना चाहो, तो दोस्तों मान लो यहाँ पे मुझे इस कॉन्टैक्ट को ये लिंक शेयर करनी है, तो सिंपली आपको यहाँ पे उस लिंक को पेस्ट कर देना होगा। अब इस लिंक पे क्लिक करके उन फोटोज़ को एक्सेस किया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पहले भी मैंने पहले भी इस तरीके से यहाँ पे फ़ोटो शेयर किया हुआ है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं मैंने तकरीबन एक सौ तिरासी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को शेयर किया हुआ है, वो भी फुल HD quality में। जिस भी क्वालिटी में आपकी पिक्चर है उस क्वालिटी में आप शेयर कर सकते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि सिर्फ आप लिंक की मदद से किसी भी प्लेटफॉर्म पे अपने वीडियो फोटो वगैरह को अपने दोस्तों के साथ में या किसी के साथ में शेयर कर सकते हैं, जिसकी क्वालिटी बिल्कुल भी कम होने वाली नहीं है। अब बात करते हैं ट्रिक नंबर दो के बारे में।
बात कर लेते हैं अपने दूसरे ट्रिक के बारे में। तो दूसरे ट्रिक में आपको क्या करना होगा, आपको व्हाट्सएप के जरिए आप ऐसा कर सकते हैं। व्हाट्सएप में अटैचमेंट वाले ऑप्शन को ओपन करके आपको डॉक्यूमेंट में जाना होगा और यहाँ पे आपको ब्राउज अदर डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पे आपको जो भी इमेज आपको यहाँ पे दिख रही है, इन इमेज में से जो भी इमेज आप शेयर करना चाह रहे हैं, सिंपली आपको उसको क्लिक कर लेना होगा। क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना होगा। आप यहाँ से डॉक्यूमेंट, वीडियो वगैरह सब कुछ आप चाहो तो फुल HD quality में आप सेंड कर सकते हो। ऐसे सेलेक्ट करके यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा और सेंड कर देना होगा। इस तरीके से आप व्हाट्सएप के जरिए HD quality में वीडियो और फोटो फाइल को आप शेयर कर सकते हो अपने कॉन्टैक्ट फिर अपने दोस्तों के साथ में।
तो I hope कि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना।